आपके चार्जिस क्या हैं? खाली 20 रुप है और मिठ्ठु का प्राइस? तोटे की क्या कीमत है? क्या बोली? मिठ्ठु बिकाऊ नहीं है बता वर्ना तेरे कपड़े बिकवा दूँगी क्या समझते हो? पैसे कमाने के लिए इस मासूम से परिंदे का मिस्योस करते हो? शर्म नहीं आती क्या तुम लोगों को? उसे खाने का एक चोटा सा दाना देकर खुद के लिए पुरे दिन का जुगाड करते हो? शर्म नहीं आती क्या तुम्हें? यह चोटा सा परिंदा तुम्हारे पूरे घर का पेट पाल सकता है हां तो अगर तुम खुद कुछ करोगे तो अपनी फैमली के लिए पता नहीं क्या कर सकते हो इसे खुली हवा में छोड़ने के बजाए तुमने इसे पिंजरे में बंद करके रखा हुआ है इस बिचारे को अपना तो फ्यूचर कुछ पता नहीं है कि तुम्हारे जैसे बत्तमीज के साथ इसे कप तक रहना पड़ेगा यह दूसरों का फ्यूचर क्या बताएगा हां लोगों की इमोशन का फाइदा उठाकर उन्हें इमोशनल फूल बनाते हुए तुम्हें शर्म नहीं आती आजादी इंसानों का नहीं जानवर का भी हख है यह क्या कर रहे हो यह है इस कासली फ्यूचर आजाद मिठ्धू आजाद मिठ्धू पापा साजा तेरा जंदा चौपन कर दिया तुने पेंट भरने के लिए किसी पर जुन करना गलत है तुम्हें पैसे ही चाहिए ना चीए यह लो पेट भर के खाना हां जुग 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 और ले लो बहुत अच्छा का आप लेए मैं उस दिन गई थी वहाँ पर हां मुझे तो उसका सामान बहुत अच्छा लगा अगली बार जाओंगी तो खरीदूंगी हलो क्या चाहिए तुम कमाल हो सच में बड़ी प्यारी हो बलकि सिर्फ तुम ही नहीं तुम्हारी सोच भी बहुत प्यारी है हां जानता हूं किसी अजनभी को ऐसे सड़क की भीच तारीफ करना अजीब तो है शायद घलत भी हो पर अपने जज़बाद चिपाना भी तो घलत है मैं तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद करता हूं क्या तो मुझ से शादी करूगी तुम तो कुछ कहीं ने रही हो मैंने कुछ गलत कहा तो सौरी हां गलत ही तो है किसी दो बच्चे की मा से यूँ सड़क पर चाटिंग करके सेटिंग करना गलत है रुको मम्मी आ रही है मेरे चैसी हाउस वाइफ सर्फ सबजी खरीदने और बच्चों को स्कूल लेने चोड़ने के लिए घर से निकलती है अब तो मैं ऐसे रोक कर मेरी यह आजादे भी छीनना चाहते हो रुको रुको अरे इतनी देरी कैसे हो गए इतनी अभी बताती हूँ आज तो बहुत ड्रामा हो गया बाबा काम खतम करके मैं घर वापस आ रही थी एक बिवकूफ अचानक मेरे पीछा करने लगा मुझे शक हुआ मैं मुड़ी तो देखा कि वो ठीक मेरे पीछे खड़ा हुआ था अच् सुनते ही मेरे तो होश उड़ गए मुझे तो लगा कहीं ये गवार मंगल सूतर जीब में रख कर न लाया हो पर मैं हूँ तो आपका ही हूँ पता है मैंने क्या किया बता मैंने उससे कहा कि भाई साहब मैं पहले सी शादी शुदा हूँ और दो बच्चों की मा भी हूँ मा दिव्या वहाँ बेंच पर यही मम्मी मिली थी ना हा मा अरे बापरे लगता है गई भैस पानी में तूने जो कुछ भी कहा सब जूट का पर मैंने इससे सब कुछ सच कहा है मैंने तो इससे अपना दावाद मान भी लिया है इसका नाम है जगन मेरा दोस्त है और इसका दिल सोने का है बचपन से गुरु कुल में हम साथ ही पले बढ़े हमारी अपनी कोई फैमिली नहीं इसका मैं हूँ और मेरा ये है अगर आप चाहें तो रिष्टे की बात आगे बढ़ाते हैं हाँ हाँ बिल्कुल बढ़ाते इक ही बार मिलके आप फैसला कैसे कर सकते हैं तुम शायद गलत समझ रही हो मुझे तो पहली नजर में ही प्यार हो गया था पर बिना तुम्हारी रजामंदी के शादी के बारे में सोचना भी बहुत बड़ी बेवकुफी होगी इसलिए मैं तुम से अकेले में बात करना चाहता था बाबा मैं ऐसे अकेले में बात करना चाहती हूँ हाँ हाँ बिल्कुल बात करो मैंने तो इससे घंटा भर बात की भाई मुझे तो लड़का अच्छा लगा आज तक जितने भी लड़के तुम्हें देखने आये, तुमने सब को खरी खोटी सुना दिया फर ये उन जमूरों जैसा नहीं है, जाओ, उपर जाके बात कर लो, जाओ बेटा मुझे शादी करके घर बसाने में कोई इंटरस्ट नहीं क्यों? जहां तक बाबा का सवाल है, मेरी शादी उनका सबसे बड़ा सपना है पर मुझे लगते हैं, मुझे कभी भूल कर भी शादी नहीं करनी चाहिए तुमारी सुने की प्राब्लम के बारे में जानता हूं, पर ये प्राब्लम इतनी भी बड़ी नहीं कि तुम किसी को शादी सही इंकार कर दो प्राब्लम तो तब होगी जब मैं तुमसे शादी करूँगी मुझे पत्नी बनाकर कदम कदम पर तुम्हें मुश्किलें जेलनी पड़ेंगी शुरू-शुरू में तुम्हें शाद सब अच्छा लगे, पर जिन्दीगी बर जेल पाओगे, इसकी कोई गारंटी नहीं है पत्नी का मतलब सुक तुक बाटने वाली, ना कि जिन्दीगी भर का बोज और इसके लावा एक बर फिर मैं किसी अपने के मौत की बचा नहीं बनना चाहती मा मा के सैंडल्स गाइब है, मतलब आज भी सबजी लेने मार्केट गई है चलो, अच्छा हुआ, आज मैं गाने सुनते हुए दांस करूंगी अरे यार, लाइट चली गई, इस लाइट को भी अभी जाना था क्या नो प्रोब्लम, वाक मैन तो है जोती, स्कूल से वापस आ गई, बागन लड़की मां, क्या हुआ मा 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 मेरी बचह से मा चली गया और मुझे पता तक नहीं चला जो भी मेरे साथ रहेगा उसकी जान पर खत्रा मंडराता रहेगा इसलिए मैंने लोगों की भलाई को ही अपनी जिंदगी बना लिया है अब हर कोई मदर टेरीसा तो नहीं बन सकता लेकिन उनके बताए रास्ते पर तो चल सकता है और भलाई के रास्ते पर चलने के लिए मैं हर बार अपने पती से परमिशन बिलकुल नहीं मागना चाहती मैं सिर्फ अपने पती का घर संभालने में जिंदगी नहीं बिता सकती एक मिनट तुम्हारी शादी ना करने की वज़ा क्या है तुम्हारा कुछ ना सूंपा न या लोगों की भलाई में तमाम जिंदगी गुजारना एक बर फिर से कहता हूँ मैं तुम्हें बेहाद चाता हूँ और फिलाल तुम्हारे जिंदगी में बहुत कनफूशन है It's okay, जब ये confusion दूर हो जाएगी, मैं तुम्हारे सबनों में आने लगूँगा और जब आने लगूँ, तो बाबा के हथ मेसेज भीचवा देना फिर मिलेंगे एक और बात देख लेना एक दिन तक्दीर हम दोनों को मिलाएगी जरूट छलो भाए तो, क्या पढ़ाया टीचर ने? सोना था अपसराय दिल से सोचती है आज देख भी लिया पर वो मेरी होके रहेगी कोई पसंद आई बाई हाई जीटी तुम्हारी मर्जी के बिना तुम्हारा पीछा करना घलत है उसके लिए अब तुम्हें फोडो इतनी पसंद आई गई हैं तो ये घलती मैं बार-बार दोहराने को तैयार हूँ हलो, एथर उधर क्या देख रही हो मैंने सोच लिया है, शादी तो तुमसे ही करूँगा मैं अपनी पूरी जिन्दगी सिर्फ तुम्हारे साथ बिताऊँगा तुमने मुझे अपना दास नहीं बनाया ना तो कसम खाके कहता हूँ देवदास बन जाऊँगा, मैंने तो बोल दिया अब तुम्हारी मरसी पापा बोल रहा हूँ, दमाज जी ने एक वीडियो भेजी देखी, कैसी लगी वो? एक तब हीरो लगता है पूरे शराबी है आप, जितना पीनत पियो ठीक है, ठीक है मुझे बात पस करना